दोस्तों, आज के इस वीडियो के द्वारा मैं आपको इतना अच्छे तरीके से ये समझाने वाला हूँ कि जो हमारा मोटर होता है, इस मोटर को चालू करने के लिए हम किस प्रकार से रिमोट कंट्रोल का वायरिंग करेंगे। यानी कि ये जो मेरे पास में मोटर है, इस मोटर को हम चालू करने के लिए यहाँ पे एक पुश बटन को कनेक्ट करके रखे हैं। इसको प्रेस करने के बाद हमारा मोटर चालू हो जाता है और स्टॉप पुश बटन को प्रेस करने के बाद मोटर हमारा स्टॉप हो जाता है। अब यदि आपको इसी मोटर को दो जगह से चालू और बंद करना है तो किस प्रकार से इस मोटर को दो जगह से कंट्रोल करोगे, उसी के बारे में हम इस वीडियो के माध्यम से सीखेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हो, मेरे पास में एक थ्री फेस मोटर है और इस मोटर का पावर वायरिंग और control Wiring किया गया है। अब इसी control Wiring में हमें मॉडिफिकेशन करना है। मॉडिफिकेशन हमें केवल इस कॉन्टेक्टर को दो जगह से चालू और बंद करने के लिए करना है। तो देखिए, यदि आपको इस कॉन्टेक्टर को दो जगह से चालू और बंद करना हो तो आपको यहाँ पे एक स्टार्ट पुश बटन और एक स्टॉप पुश बटन का इस्तेमाल करना पड़ेगा। जैसे कि आपको मालूम ही होगा, जितने भी स्टॉप पुश बटन आप कनेक्ट करना चाहो, सभी स्टॉप पुश बटन एक दूसरे के सीरीज में होना चाहिए। तो इसका कनेक्शन करने के लिए हमें क्या करना होगा कि ये जो वायर कनेक्ट है, इस वायर को हमें रिमूव करना पड़ेगा। मैं इसको डिलीट कर दिया, ओके। अब ये जो मेरा स्टॉप पुश बटन है, इस स्टॉप पुश बटन को लेके जाऊंगा इस पॉइंट पे और इस स्टॉप पुश बटन को हमें पावर सप्लाई देना पड़ेगा इस स्टॉप पुश बटन के आउटपुट टर्मिनल से। यानी कि जो हमारा कंट्रोल फ्यूज है, इससे पावर सप्लाई जा रहा है इस स्टॉप पुश बटन को और इससे पावर सप्लाई जा रहा है हमारे इस स्टॉप पुश बटन को। मैं यहाँ पे थोड़ा सा नाम लिख देता हूँ जिससे कि आपको समझने में आसानी हो। ओके, तो स्टॉप वन से पावर सप्लाई जाएगा स्टॉप टू में। अब यदि आपको यहाँ पे इस स्टार्ट पुश बटन का इस्तेमाल नहीं करना, आप केवल चाहते हो कि आपका जो मोटर है इसको हम केवल दो जगह से बंद कर सकें, लेकिन इसको चालू करने के लिए केवल हमारे पास एक ऑप्शन हो, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो हमारा दूसरा स्टॉप पुश बटन है इसके आउटपुट टर्मिनल से एक वायर को ले जाके इस स्टार्ट पुश बटन को इनकमिंग पावर सप्लाई दे देंगे। अब इस कॉन्टेक्टर को होल्ड करने के लिए जो होल्डिंग सर्किट बनाए थे, इस होल्डिंग सर्किट को हम कंप्लीट कर देंगे। अब यदि यहाँ पे हम इस पावर सप्लाई को ऑन करके इस कंट्रोल फ्यूज को भी ऑन कर देते हैं, उसके बाद यदि हम स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करेंगे तो मोटर हमारा स्टार्ट हो जाएगा। अब यदि हमें इस मोटर को बंद करना हो तो हमारे पास में दो ऑप्शन है, इन दोनों में से किसी भी स्टॉप पुश बटन को प्रेस करेंगे तो मोटर हमारा बंद हो जाएगा। दोबारा स्टार्ट करते हैं, अब इस स्टॉप पुश बटन के द्वारा बंद कर दिए। तो जिस भी स्टॉप पुश बटन से आप बंद करना चाहो आप बंद कर सकते हो। इतना सर्किट आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए ये जो मेरे पास में सेकंड स्टार्ट पुश बटन है, इसका कनेक्शन कैसे करना है। तो देखिए इस स्टार्ट पुश बटन का कनेक्शन करने के लिए आपको इस स्टार्ट पुश बटन के पैरेलल में कनेक्ट करना होगा। यानी कि जिस प्रकार से आपने इस एनो कॉन्टैक्ट को इसके पैरेलल में कनेक्ट किए, इसी प्रकार से इस स्टार्ट पुश बटन को भी आपको इसके पैरेलल में कनेक्ट करना होगा। तो हम सेम चीज़ करेंगे तो हमारा कनेक्शन कंप्लीट हो गया। अब हम दोबारा से इसको स्टार्ट करते हैं, पावर सप्लाई को कनेक्ट कर देते हैं और कंट्रोल पावर सप्लाई को ऑन कर दिए। अब यदि मैं यहाँ पे इस स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करूँ तो मोटर हमारा ऑन हो जाएगा। इन दोनों में से किसी भी स्टॉप पुश बटन को प्रेस करूंगा तो मोटर हमारा ऑफ हो जाएगा। अब यदि मैं इस स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करूं तो आप देख सकते हो मोटर हमारा ऑन हो गया। ऑफ करने के लिए इस स्टॉप पुश बटन को प्रेस कर दिए। अब यदि आप ये चाहते हो कि आपका जो मोटर है, इस मोटर को चालू करने के लिए जो आपने दो स्टार्ट पुश बटन को लगाए हो, इन दोनों पुश बटन का वायरिंग कुछ इस प्रकार से करें जिससे कि हम केवल एक टाइम पे केवल एक जगह से इसको कंट्रोल कर सके। यानी कि इसके बीच में हम एक Salector switch लगा देते हैं। सबसे पहले तो ये जो वायरिंग किया गया है इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। ओके दोस्तों, अब यहाँ पे जो हमारा होल्डिंग सर्किट है इसको भी हमें रिमूव करना पड़ेगा क्योंकि थोड़ा सा इसमें चेंजेस आने वाला है। ओके, अब ये जो मेरा Salector switch है इसका वायरिंग हमें करना है। तो इस Salector switch में आप देखोगे कि एक नंबर का जो पॉइंट है इसको मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। ओके, आप देखोगे ये जो मेरा एक नंबर का पॉइंट है, इस एक नंबर पॉइंट पे हमें इनकमिंग पावर सप्लाई देना होगा। तो ये जो मेरा स्टॉप पुश बटन था, इस स्टॉप पुश बटन के आउटपुट पावर सप्लाई को ले जाके इस Salector switch को इनकमिंग पावर सप्लाई हम दे देंगे कुछ इस प्रकार से। अब इसी Salector switch का जो दो नंबर और चार नंबर का पॉइंट है, इनके द्वारा हमें इन दोनों स्टार्ट पुश बटन को पावर सप्लाई देना होगा। कैसे देंगे समझिए। ये जो हमारा Salector switch है इसको यदि हम इस पोजीशन पे रखें तो हम चाहते हैं कि इसके द्वारा पावर सप्लाई इस स्टार्ट पुश बटन को जाए, तो हम इस पॉइंट से एक वायर को ले जाके इस स्टार्ट पुश बटन को इनकमिंग पावर सप्लाई दे देंगे। अब ये जो हमारा Salector switch है इसका जो ये वाला पॉइंट है, इस पॉइंट को यदि हम सेलेक्ट करते हैं तो इससे पावर सप्लाई जाना चाहिए हमारे इस स्टार्ट पुश बटन को। अब ये जो हमारा होल्डिंग सर्किट है, इस होल्डिंग सर्किट का कनेक्शन ऐसा करना है जिससे होगा क्या, यदि हम इस कॉन्टेक्टर को यहाँ से चालू करें या फिर यहाँ से चालू करें, दोनों कंडीशन में ये एनो कॉन्टैक्ट वर्क करना चाहिए। तो इसका कनेक्शन बहुत ही सिंपल है। आपको सिंपली क्या करना होगा कि इस एनो कॉन्टैक्ट को incoming power supply selector switch के इनकमिंग टर्मिनल से देना है। यानी कि इस पॉइंट से आप एक वायर को ले जाओगे और इस एनो कॉन्टैक्ट को इनकमिंग पावर सप्लाई कनेक्ट कर दोगे। कुछ इस प्रकार से आपका कनेक्शन होगा। थोड़ा सा वायर हमारा सही से दिख नहीं रहा, इसको मैं थोड़ा एडजस्ट कर देता हूँ। ओके दोस्तों, अब इसी एनओ कॉन्टैक्ट का जो आउटपुट पावर सप्लाई है इसको ले जाके हमें कॉन्टेक्टर के ए वन टर्मिनल के साथ कनेक्ट करना है। तो मैंने इस पॉइंट के जरिए वायर को कनेक्ट कर दिया हूँ। तो हमारा जो पूरा कनेक्शन था कनेक्शन हो चुका है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो जो हमारा Salector switch है इसका सिलेक्शन इस पॉइंट पे किया गया है और आप देख सकते हो हमारा फेज सप्लाई इस पॉइंट पे आया है। इस स्विच को कोई भी फेज सप्लाई नहीं जा रहा, यानी कि यदि मैं इसको प्रेस भी करूं तो हमारा मोटर चालू नहीं होने वाला। इस मोटर को चालू करने के लिए हमें इस स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करना पड़ेगा और इसको प्रेस करते ही हमारा मोटर ऑन हो जाएगा। ठीक है, अब हम इसको ऑफ कर देते हैं। ऑफ करने के बाद यदि हमें इस मोटर को इस स्विच के द्वारा चालू करना हो तो इसके लिए हमें इस Salector switch के पोजीशन को चेंज करना पड़ेगा। अब यदि आप इस पुश बटन को प्रेस भी करो तो आपका मोटर ऑन नहीं होगा, क्योंकि आपने Salector switch के पोजीशन को इस स्टार्ट पुश बटन के लिए कर दिए हो। ओके, अब यहाँ पे जो स्टार्ट पुश बटन है इसको हम प्रेस करते हैं तो आप देख सकते हो मोटर हमारा ऑन हो गया और इसको प्रेस करने के बाद मोटर हमारा ऑफ हो गया। दोस्तों, यदि आपको इसी सर्किट में और भी मॉडिफिकेशन कुछ करना हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए कि क्या हम इस सर्किट में मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके अनुसार इस सर्किट को मॉडिफाई करके बता दूंगा। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।